Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज हम बात करेंगे अपने नेक्स्ट यूनिट की, ठीक है, जो हम पढ़ रहे हैं very short answer type question, unit आपका सिक्स और सेवन, ठीक है, दोनों आपके कंबाइन दे रखे हैं, ठीक है, लगभग लगभग एक ही जैसे इसमें आंसर क्वेश्चन आंसर होंगे, ठीक है। तो ये दोनों क्या है आपके सिक्स और सेवन, दोनों को हमने एक ही बार में पढ़ना है, ठीक है। तो ये हम पढ़ रहे हैं very short answer type question, ठीक है, या एक लाइन में उत्तर देने वाले आपके अति लघु उत्तरीय प्रश्न कहते हैं। तो इनको हम अब तक हमने 59 तक, ठीक है, एक से 59 या यूं कहिए कि एक यूनिट से आपका फिफ्थ यूनिट तक, ठीक है, फर्स्ट टू फिफ्थ यूनिट तक हमने जो भी आपके very short answer type question है उनको हम डिस्कस कर लिया है। आज हम बात करेंगे सिक्स और सेवन्थ यूनिट से जो भी आपके very short answer type question बन सकते हैं, दे रखे हैं, उनको हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कह रहा बहुलक क्या है, ठीक है। बहुलक जब हमने पढ़ा था तो बहुलक में हमने जाना था कि छोटे छोटे एकलक, ठीक है, या मोनोमर मिलकर जब एक बृहत अणु का निर्माण करते हैं या बड़ा अणु बनाते हैं तो वो हमारा क्या कहलाता है, बहुलक कहलाता है, ठीक है, बहुलक कहलाता है, ठीक है, या पॉलीमर कहलाता है। तो पॉलीमर क्या है, तो भाई ये उच्च अणुभार वाले यौगिक होते हैं। कैसे होते हैं, उच्च अणुभार वाले यौगिक होते हैं, ठीक है। इसमें छोटे छोटे आपके पॉलीमर आपस में मिलकर क्या बनाते हैं, एक बड़ा सा यौगिक बना लेते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, बहुलक कहते हैं या पॉलीमर कहते हैं। इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, बहुलीकरण कहते हैं, ठीक है, पॉलीमराइजेशन कहते हैं, ठीक है। तो बहुलक क्या हो जाएंगे आपके, उच्च अणुभार वाले यौगिक हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 61 कह रहा है प्राकृतिक बहुलक कहाँ पाए जाते हैं। भाई प्राकृतिक बहुलक की बात कर रहा है तो प्रकृति में ही पाए जाएंगे, सीधी सी बात है, ठीक है। तो ये कहाँ पाए जाते हैं आपके, भाई नेचर में पाए जाते हैं, ठीक है। प्राकृतिक बहुलक आपके प्रकृति में ही पाए जाते हैं, ठीक, याद रहेगा। प्रकृति से जो बहुलक हमें मिलते हैं वो आपके प्राकृतिक बहुलक कहलाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका 62 हो जाएगा, ठीक है। कह रहा है टेफ्लॉन का उच्च मांग बहुलक कौन सा है, उच्च मांग बहुलक जो है आपका कौन सा है, किसका, टेफ्लॉन का, ठीक है। Which is highest additional polymer of Teflon, तो टेफ्लॉन का उच्च बहुलक आपको बताना है कौन सा है, ठीक है। तो टे, टेफ्लॉन का उच्च बहुलक क्या होता है भाई, टेट्राफ्लोरोएथिलीन। क्या पढ़ा था हमने, टेट्राफ्लोरोएथिलीन पढ़ा था, ठीक है, जो कि किससे बन रहा था आपका, टेफ्लॉन से बन रहा था, ठीक है, किससे बन रहा था, टेफ्लॉन से बन रहा था, टेट्राफ्लोरो आपका एथिलीन, ठीक है, कुछ इस तरह से। इसमें दो आपके क्या लगे हुए थे, फ्लोरीन ग्रुप लगे हुए थे इस तरह से, ठीक। तो चार आपके फ्लोरीन हो गए और बाकी आपका क्या ये एथिलीन हो गया। तो टेट्राफ्लोरो एथिलीन क्या है आपका, एक बहुलक है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 63 कह रहा है स्टायरॉन किसका बहुलक है। स्टायरॉन की अगर हम बात करें तो ये आपका स्टायरीन का बहुलक होता है, ठीक है। स्टायरॉन आपका किसका बहुलक है, स्टायरीन का, ठीक है। यानी कि जो स्टायरॉन है, ठीक है, स्टायरॉन।
स्टायरॉन ये किससे बना है आपका? छोटे छोटे स्टायरीन से मिलकर बना हुआ है, ठीक है। स्टायरीन से मिलकर आपका स्टायरॉन का निर्माण हुआ है। तो हम कह सकते हैं कि जो आपका स्टायरॉन है ये स्टायरीन का बहुलक है। मीन्स बहुत सारे स्टायरीन जब आपस में मिले होंगे तो आपका स्टायरॉन स्टायरॉन बना होगा, ठीक है। तो इस तरह से आपका स्टायरीन का बहुलक क्या हो जाएगा, आपका स्टायरॉन हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर कह रहा है नायलॉन क्या है, ठीक। नायलॉन आपका क्या है, नायलॉन एक आपका पॉलीएमाइड होता है। क्या होता है? पॉलीएमाइड होता है, ठीक है। पॉली अमाइड मीन्स इसमें बहुत सारे आपके अमाइड ग्रुप लगे रहते हैं, ठीक है। क्या? बहुत सारे आपके अमाइड ग्रुप लगे रहते हैं, तो वो मिलकर क्या बनाते हैं आपका पॉलीएमाइड ग्रुप, पॉलीअमाइड बना लेते हैं, जो कि आपका क्या होता है, एक नायलॉन होता है, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर हो जाएगा, ठीक है। नायलॉन क्या है आपका, पॉलीअमाइड है। सिक्सटी फाइव कह रहा सबसे पहले क्या, सबसे पहले नायलॉन कहाँ बनाया गया था, ये आपने बताना है कि नायलॉन नायलॉन जो है वो सबसे पहले कहाँ बनाया गया था, ठीक है। तो नायलॉन की अगर हम बात करें तो ये आपका कृत्रिम रेशों से, ठीक है, कहाँ से, नायलॉन सबसे पहले कृत्रिम रेशों से बनाया गया था, यह सिंथेटिक फाइबर से जो है इसको बनाया गया था, ठीक है, किसको, नायलॉन को, ठीक है, सबसे पहले। सिक्सटी सिक्स की अगर हम बात करें तो कह रहा है टेरिलीन क्या है, ठीक है, आपका जो टेरिलीन है वो क्या है, ये आपके एक पॉलीएस्टर होते हैं, जो टेरिलीन्स होते हैं आपके वो क्या होते हैं, एस्टर होते हैं, क्या होते हैं आपके, एस्टर, ठीक है। और कैसे एस्टर, जिनमें बहुत सारे एस्टर्स मॉलिक्यूल मिले हों तो वो क्या बना लेते हैं, पॉलीएस्टर का निर्माण कर लेते हैं, ठीक है। तो आपका टेरिलीन क्या हो जाएगा, टेरिलीन आपका क्या है, पॉलीएस्टर है, क्या है आपका, पॉलीएस्टर, ठीक है। सिक्सटी सेवन कह रहा है सेलुलोज क्या है, ठीक है, सेलुलोज आपका क्या है ये आपने बताना है। तो सेलुलोज आपका क्या हो जाएगा भाई, सिक्सटी सेवन सेलुलोज आपका ये आपके होते हैं पॉलीसैकेराइड्स, ठीक है, क्या होते हैं आपके सेलुलोज, पॉलीसैकेराइड मीन्स इसमें मोनोसैकेराइड के किसके, मोनोसैकेराइड के बहुत सारे अणु आपस में मिलकर क्या बनाते हैं, पॉलीसैकेराइड, ठीक है। जब मोनोसैकेराइड्स आपस में मिलते जाते मिलते जाते हैं एक लंबी चेन बना लेते हैं तो वो आपका कहलाता है पॉलीसैकेराइड, ठीक है। तो हम कहेंगे कि आपका जो सेलुलोज होता है वो क्या होता है, पॉलीसैकेराइड का बना होता है, ठीक है। सिक्सटी एट कह रहा है सभी बसा होते हैं, तो सभी बसा आपके क्या होते हैं, बसा आपके क्या होते हैं, एस्टर होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं आपके, एस्टर, ठीक। तो बसा आपके क्या हो जाएंगे अभी, एस्टर हो जाएंगे, ठीक है। सभी बसा आपके क्या हो जाएंगे, फैट एस्टर होते हैं, ठीक। सिक्सटी नाइन कह रहे हैं डिटर्जेंट में कौन सा समूह होता है, जो आपका डिटर्जेंट होता है या हम जिसे कपड़े धुलने वाला साबुन भी कहते हैं, तो उसमें आपका कौन सा समूह या ग्रुप प्रेजेंट होता है ये आपने बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो डिटर्जेंट होता है उसमें आपका एक तो आर लगा रहता है, ठीक है, क्या लगा रहता है आपका आर, ठीक है, जिसे हम मिथाइल ग्रुप कहते हैं, ठीक है। बाकी आपका six carbon four hydrogen S O three और आपका क्या लगा रहता है, एन ए लगा रहता है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका डिटर्जेंट का समूह, ठीक है, क्या हो जाएगा, डिटर्जेंट का समूह, जिसमें आपका एक मिथाइल ग्रुप लगा रहेगा, कार्बन सिक्स और हाइड्रोजन कितने होंगे फोर और S O three N A, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका डिटर्जेंट का समूह। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी कह रहा है लॉरिल सल्फेट, क्या कह रहा है, लॉरिल सल्फेट का क्या कार्य है, जो आपका लॉरिल सल्फेट है इसका कार्य किस रूप में किया जाता है या, या क्या है ये, ठीक है। तो ये जो आपका लॉरिल सल्फेट होता है ये मोस्टली आपका डिटर्जेंट के रूप में प्रयोग किया जाता है, ठीक है, किसके रूप में, डिटर्जेंट के रूप में, ठीक है। जो आपके कपड़े धुलने के पाउडर्स बनाए जाते हैं वो डिटर्जेंट कहलाते हैं। तो इनमें हम किसका उपयोग करते हैं, लॉरिल सल्फेट का उपयोग करते हैं, ठीक है, डिटर्जेंट में। क्वेश्चन नंबर आपका सेवेंटी वन, सेवेंटी वन में कह रहा है प्राकृतिक बहुलक का उदाहरण बताइए। कोई एक आपको प्राकृतिक बहुलक बताना है, नेचुरल पॉलीमर बताना है, ठीक है। तो नेचुरल पॉलीमर या प्राकृतिक बहुलक की अगर हम बात करें तो ये आपके क्या होते हैं, नायलॉन होते हैं, ठीक है। क्या होता है आपका नायलॉन, आपका एक नेचुरल पॉलीमर है, ठीक है, क्या नायलॉन, ठीक। सेवेंटी टू कह रहा है संघनन बहुलक के नाम लिखिए, ऐसे बहुलक बताने हैं जो संघनन पर बनते हैं, ठीक है, किस पर बनते हैं, कंडेंसेशन करने पर आपको जो बहुलक मिले उनके नाम बताना है, ठीक है, नेम ऑफ कंडेंसेशन पॉलीमर्स। तो ऐसा करने पर हमें, कंडेंसेशन करने पर हमें नायलॉन प्राप्त होता है, बेकेलाइट मिलता है, यूरिया, फॉर्मेल्डिहाइड और रेजिन आदि हमें किससे मिलते हैं भाई, ये हमारे कैसे कंडेंस्ड बहुलक हैं, ठीक है, या संघनन बहुलक हैं, ठीक है, संघनन करने पर हमें ये बहुलक प्राप्त होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से क्या हो जाएगा, नायलॉन, बेकेलाइट, यूरिया, फॉर्मेल्डिहाइड और रेजिन, ठीक। सेवेंटी थ्री कह रहा है थर्मोसेटिंग पॉलीमर का नाम बताइए क्या, तो थर्मोसेटिंग पॉलीमर आपका क्या हो जाएगा, ये आपका एक तरह का प्लास्टिक होता है, ठीक है, थर्मोसेटिंग, ठीक है, पॉलीमर। और होता क्या है ये थर्मोसेटिंग आपका बेकेलाइट होता है, क्या होता है आपका बेकेलाइट होता है, ठीक है, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, ठीक। तो ये आपका क्या है, बेकेलाइट आपका एक पॉलीमर है, ठीक है। थर्मोसेटिंग पॉलीमर का नाम बताइए, तो थर्मोसेटिंग पॉलीमर आपका क्या है, बेकेलाइट, ठीक है, जो कि आपका एक प्रकार का बहुलक है, ठीक है, पॉलीमर है। सेवेंटी फोर कह रहा है प्राकृतिक रबर की मूल इकाई क्या है, जो आपकी नेचुरल रबड़ होती है, ठीक है, क्या नेचुरल रबर, इसकी यूनिट बतानी है क्या है, ठीक है। तो ये आपकी नेचुरल रबर की यूनिट आपकी क्या होती है, ब्यूटाडाइन होती है, क्या होती है आपकी ब्यूटाडाइन, ब्यूटाडाइन।
तो ये इस तरह से आपका हो जाएगा नेचुरल रबर, ठीक है, ब्यूटाडाइन। क्वेश्चन नंबर 75 कह रहा है बी एन आर का उपयोग बताइए, ठीक है। क्या है आपका वी एन आर का उपयोग क्या होता है भाई? ये पेट्रोल टैंक बनाने में काम में आता है, ठीक है। कौन सा बी एन आर होता है, इसका उपयोग आपका पेट्रोल के टैंक बनाने में किया जाता है, यानी कि जहां पेट्रोल को रखा जाता है वो टैंक किससे के बने होते हैं आपके वी एन आर के बने होते हैं, ठीक है, पेट्रोल टैंक। 76 कह रहा है पॉलीस्टाइरीन का उपयोग बताइए। पॉलीस्टाइरीन जो आपका होता है इसका उपयोग क्या है ये आपको बताना है। तो भैया पॉलीस्टाइरीन का उपयोग किसमें करते हैं? पैकिंग पदार्थ में करते हैं, ठीक है। और पैकिंग पदार्थ में पॉलीस्टाइरीन का उपयोग आपका किया जाता है, ठीक है। इस तरह से आपका यूनिट सिक्स और सेवन यहाँ पर कंप्लीट हो जाते हैं, यूनिट सिक्स और सेवन, ठीक, सिक्स और सेवन, जिसमें हमने सेवेंटी सिक्स तक क्वेश्चन जो है डिस्कस कर लिए हैं, ठीक है। इनको अच्छे से देख लेना, अच्छे से पढ़ लेना, याद कर लेना, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहीं से आपके ऑब्जेक्टिव बन जाते हैं जो कि आपके परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, ठीक है। जो आपकी जितनी भी आपकी परीक्षाएं होती हैं, ठीक है, वनडे परीक्षाएं, उनमें आपके ये पूछे जाते हैं, ठीक है। आपकी Bsc एग्जाम को छोड़कर हम बता रहे हैं, जितनी आपकी परीक्षा होती है उनमें भी इस तरह से क्वेश्चन आपके पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। मान लो ये आपका दे दिया कि जो आपका पॉलीस्टाइरीन है इसका उपयोग क्या है, तो यहाँ पर तीन चार ऑप्शन दे देगा और एक दे देगा पैकिंग पदार्थों में, जो पदार्थ पैक किए जाते हैं, ठीक है, डिब्बों में बंद किए जाते हैं, तो उनमें हम प-, इसका पॉलीस्टाइरीन का उपयोग करते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपने क्या हो जाएगा, आपका पैकिंग पदार्थ में पॉलीस्टाइरीन का उपयोग किया जाता है, ठीक। तो इनको आपने अच्छे से पढ़ लेना है, याद कर लेना है और बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में अच्छे क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।